हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल NAVI CLASSES में। और थोड़े से दिन के हॉल्ट के बाद एक नई वीडियो हम आपके लिए लेकर के आए हैं, जो कि NON-TEACHINGVACANCIES आपकी आई हैं King George Medical University Lucknow में। नो, ये NON-TEACHINGVACANCIES जो हैं ग्रुप बी और ग्रुप सी की कुछ पोस्ट हैं। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ये आपकी रहेगी, ये आपकी रेगुलर वैकेंसीज़ हैं। और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस यूनिवर्सिटी का आपको गिवन है। और आपको अगर कोई भी इसके रिगार्डिंग कुछ पूछना है तो रिक्रूटमेंट सेल की ईमेल आईडी आपको दी हुई है, मोबाइल नंबर भी दिया है, जो आप किसी भी वर्किंग डेज पे आप ट्राई कर सकते हैं, ten A M to five P M, मतलब वर्किंग आवर्स में ही बस। तो जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन सबमिशन की, that is thirty first of December twenty twenty four. और जो मोड ऑफ एप्लीकेशन रहेगा वो रहेगा आपका ऑनलाइन, या आपको इसकी वेबसाइट पर जाना है K G M U dot O R G, और उससे जो है आपने ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। तो वैकेंसीज़ की डिटेल हम शेयर कर लेते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, which is free of cost, and साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। सो, uh, सबसे पहले है वैकेंसीज टेक्निकल ऑफिसर की, जिसमें आपसे बी एस चार वैकेंसीज हैं, तीन अनरिजर्व्ड है, एक ओबीसी के लिए रिजर्व्ड है। BSc degree with certificate of perfusion technology इसमें मांगा गया है, एंड फाइव इयर्स एक्सपीरियंस जो है मांगा गया है। टेक्नीशियन की वैकेंसीज हैं, इन टोटल फोर्टी नाइन पोस्ट्स हैं। uh, आपने plus two with science subjects किया हो और two years diploma in radiography और वन ईयर का एक्सपीरियंस, या फिर अगर ये नहीं है तो आपने अगर बीएससी ऑनर्स की है थ्री इयर्स कोर्स रेडियोग्राफी में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, उसमें फिर एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं है। देन टेक्नीशियन रेडियोथेरेपी की वैकेंसीज हैं, इसमें भी ऐसे ही सेम क्राइटेरिया है। टेन प्लस टू आपने uh, जो है साइंस सब्जेक्ट से किया हो, रेडियोथेरेपी टेक्निक्स में डिप्लोमा हो और वन ईयर का एक्सपीरियंस, या फिर अगर आपके पास बीएससी ऑनर्स आपने किया है तो एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। फिर आती है वैकेंसीज टेक्निकल ऑफिसर की, जिसमें बीएससी आपने किया हो रेलेवेंट फील्ड में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल ऑफिसर ईएनटी की वैकेंसी है, इसमें भी बीएससी डिग्री आपसे मांगी गई है और डिज़ायरेबल में बीएससी ऑनर्स है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है बीएससी ऑनर्स तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो एसेंशियल क्वालिफिकेशन ना होकर के डिज़ायरेबल में है।
मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की है पोस्ट, 29 वैकेंसीज हैं। Bachelor degree in medical lab technology या medical lab science from a government institute and with 2 year experience in lab attached with a hospital having minimum 100 beds is required. फिर जूनियर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की वैकेंसी है, इसमें आपने प्लस टू पास किया हो साइंस सब्जेक्ट्स के साथ और 2 ईयर आपके पास डिप्लोमा हो और बाकी condition 1 year relevant experience जो है पिछली पोस्ट की सेम है। ओटी असिस्टेंट की वैकेंसी है, इसमें बीएससी आपने प्लस टू किया हो फिर 5 इयर्स के एक्सपीरियंस के साथ तो आप एलिजिबल हैं। और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन तो अगर आपके पास ना भी हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन की वैकेंसी देखेंगे, इसमें BSc in life science and other science plus 1 year diploma in medical radiation is required. Technician grade 2 की वैकेंसीज है, जिसमें आपने 10th standard पास किया हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, डिप्लोमा आपके पास हो डेंटल हाइजीन का या डेंटल मैकेनिक का, तो आप इसमें एलिजिबल हैं। You are registered as dental hygienist तो आप एलिजिबल हैं। टेक्नीशियन डायलिसिस की वैकेंसीज है, बीएससी डायलिसिस इसमें मांगा गया है। फिर medical social service officer grade 2 की वैकेंसीज है, जिसमें आपने मास्टर डिग्री सोशल वर्क में की हो, सेम आपका experience in the line with the welfare या हेल्थ एजेंसी इज रिक्वायर्ड। फिर आती हैं रिसेप्शनिस्ट की वैकेंसीज, टोटल 23 पोस्ट हैं। आपने डिग्री किसी भी यूनिवर्सिटी से की है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपने किया है जर्नलिज्म या पब्लिक रिलेशंस में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। pharmacist की वैकेंसी में diploma in pharmacy and you should be registered as a pharmacist, then you can apply. Librarian grade 2 की वैकेंसीज हैं, जिसमें आपने बीएससी की हुई और आपके पास लाइब्रेरी साइंस में डिप्लोमा हो या फिर बैचलर डिग्री हो लाइब्रेरी साइंस में, तो आप एलिजिबल हैं। एक्सपीरियंस इसमें जो है वो कंपलसरी नहीं है, डिज़ायरेबल कैटेगरी में है एक्सपीरियंस। फिर उसके बाद आपकी वैकेंसी, इस वैकेंसी में असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर्स की आपकी 11 पोस्ट हैं। आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से डिग्री किया है और इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड्स रिक्वायर्ड हैं, लाइक हाइट, चेस्ट, तो वो कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं जो ये फिजिकल के, फिजिकल फिटनेस के साथ साथ डिग्री होल्डर हैं। सो, फिर लास्ट में वैकेंसी आती है computerprogrammer की। इन टोटल 7 वैकेंसीज यहाँ पर हैं।
इसमें आपने BE, BTech, computer science या कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो कंप्यूटर एप्लीकेशन में तो आप एलिजिबल हैं। तो जो टोटल मिलाकर के ये हैं three twenty three thirty two posts हैं। पोस्ट को आवश्यकता अनुसार घटाया बढ़ाया भी जा सकता है। एप्लीकेशन चार्जेस की बात करें तो ये सबसे भयंकर चीज़ देखने को मिली कि यहाँ पर जो है इन टोटल जो एप्लीकेशन चार्जेस हैं वो सभी पोस्ट के लिए एक तो सेम है विच इज़ नॉट फेयर, क्योंकि कुछ ग्रुप बी की पोस्ट है तो और कुछ ग्रुप सी की हैं, तो उसमें लेवल जो है डिफरेंट है, ग्रेड पे डिफरेंट है, तो उसी हिसाब से जो है सबका सेम एप्लीकेशन फ़ी नहीं होनी चाहिए थी। और यहाँ पर आपको total unreserved OBC and EWS को twenty three hundred sixty rupees pay करने हैं, एस सी एस टी को fourteen six hundred sixteen rupees pay करने हैं। तो एप्लीकेशन चार्जेस इसमें थोड़े से ज़्यादा हैं, यही पर ये है कि अच्छी एक जॉब वैकेंसीज़ है तो कुछ कैंडिडेट्स तो चार्जेस देख के पीछे हट जाएंगे, तो कंपटीशन थोड़ा कम भी होगा इसमें। बट इतने चार्जेस वैसे इन्होंने गलत रखे हैं कि अनएम्प्लॉयड कैंडिडेट्स इतने चार्जेस कहाँ से पे करेंगे। चलो खैर जो भी है वो तो इन्होंने जो भी रखे हैं चार्जेस वो तो आपको अगर आप अप्लाई करेंगे तो पे करने ही पड़ेंगे। एज लिमिट की बात करें हम तो इसमें कट ऑफ डेट जो रहेगी वो रहेगी आपकी first of July twenty twenty four. Candidates की एज एटीन टू फोर्टी के बीच होनी चाहिए और अनरिजर्व कैंडिडेट्स की S C S T O B C को, दिव्यांग को और जो भी परमानेंट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, उनको एज़ पर गवर्नमेंट रूल्स यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है। एप्लीकेशन प्रोसेस में क्या-क्या आपने रेडी रखना है अप्लाई करने के लिए, वो सभी चीज़ें यहाँ पर गिवन है। आपने पहले ही इनकी स्कैंड कॉपीज़ रखनी है ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो जब आप एप्लीकेशन फिल करें। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, आप इस लिंक से या यहाँ पर जा कर के अप्लाई कर सकते हैं। इस ऐड का जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल NAVI CLASSES से मिल जाएगा। आप एक बार अप्लाई करने से पहले पूरे ऐड को अच्छे से पढ़ लें। इसमें ये भी दिया है कि जो मार्क, कितने मार्क्स का टेस्ट होगा, किस सब्जेक्ट में का कितने मार्क्स का, कौन सा पोर्शन मतलब कितने सब्जेक्ट्स का आएगा और कैसे जो है नॉर्मलाइजेशन की जाएगी स्कोर्स के, अगर अलग-अलग शिफ्ट्स में एग्ज़ाम होता है तो सारी चीज़ें इसमें आपकी गिवन है। उम्मीद है कि आपको वैसे तो जानकारी क्लियर होगी। अगर आपको कुछ भी डाउट है इसके रिगार्डिंग तो आपको मैंने बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में ही कि रिक्रूटमेंट सेल की ईमेल आईडी दी है, आप मेल कर सकते हैं या आप टेलीफोनिक कॉल कर सकते हैं। So thanks for giving your precious time to this video. Don't forget to subscribe our channel and, uh, do share this video to with all your friends who are eligible for applying in this.